हेलो स्टूडेंट्स, तो हम आपके लिए लेकर आ गए हैं कक्षा 11वीं विषय राजनीति विज्ञान का अर्धवार्षिक परीक्षा पेपर 2021-22। और हमने जो ये पेपर तैयार किया है उसमें हमने काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट प्रश्नों को शामिल किया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो। सबसे पहले है सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो किसने कहा कि संविधान के बिना कोई राज्य नहीं हो सकता? तो ये कथन किसके हैं ये आपको बताना है। यहाँ पर मेनली जो ऑप्शन दिए गए लास्की, गार्नर, बार्कर तथा जेनेलिक। तो पूरा पेपर हम देखने वाले हैं और काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है इस कोरोना काल में आपका ये पेपर। तो यहाँ पर देख सकते हैं हम कि संविधान के किस संशोधन ने मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा। तो आपको पता होना चाहिए वो कि कौन सा जो है मौलिक कर्तव्यों को जोड़ने वाला जो संशोधन है वो होगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं हम कि भारत के चुनाव आयोग में मुख्य चुनाव आयुक्त सहित कुल कितने सदस्य होते हैं। उसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे लिए कि राष्ट्रपति की संवैधानिक स्थिति क्या है। वो राज्य का अध्यक्ष है, राज्य व शासन का अध्यक्ष है, सरकार का अध्यक्ष है, इनमें से कोई नहीं। उसके बाद जो अगला विकल्प है बच्चों, आप देख सकते हो कि किसी राज्य की विधानसभा में अधिक किस किसके स्थान हो सकते हैं, कितने से कितने अधिक स्थान हो सक-, हो सकते हैं राज्य की विधानसभा में, तो ये हम बताना है। उसके बाद यहाँ पर जो है रिक्त स्थानों की पूर्ति है। रिक्त स्थानों की पूर्ति में आप देख सकते हो कि भारत में मतदान की न्यूनतम आयु सभी को पता होगा। उसके बाद है राष्ट्रपति को रिक्त स्थान का विशेषाधिकार प्राप्त है, तो ये
8400400400। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ्स का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का, आपके हर डाउट, हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फोन में Doubtnut का 8400400400 WhatsApp नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको बस फोटो खींचनी है, उसे crop करना है और 5 सेकंड में आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। क्लास 6 से 12, IIT-JEE, NEET, CBSE Boards और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए 8400400400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी Doubts को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में।
भी आपको पता ही होगा बच्चों, ऑलरेडी बिना किसी फाइंड किए ये दोनों आंसर तो आपको पता ही होंगे। उसके बाद अगला जो है चुनाव स्वतंत्र व क्या होना चाहिए, तो आपको बताना है। उसके बाद दासता की तरह रिक्त स्थान वर्जित की गई है। उसके बाद यदि संशोधन विधि सरल हो तो संविधान होता है। तो ये है बच्चों, हम देखने वाले हैं एक वाक्य में उत्तर।
तो एक वाक्य में उत्तर है, संविधान सभा की स्थापना के समय समग्र भारत का गवर्नर कौन था, ये आपको बताना है। उसके बाद है, किसके बिना मनुष्य सम्य जीवन नहीं व्यतीत कर सकता। उसके बाद किस समुदाय को लोकसभा और विधानसभाओं में स्थानों का आरक्षण दिया गया है, किसे दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री का अवसर मिला है। उसके बाद 2006 में किस राज्य में विधानसभा परिषद का पुनः निर्माण हुआ था। उसके बाद बच्चों यहाँ पर दिया गया है कि सही जोड़ी बनाइए। सही जोड़ी क्या है? सही जोड़ी में देख सकते हैं आप राज्यसभा की तरह। उसके बाद यहाँ पर अगला दिया है कि किसी दल बदलू को मिलने नागरिकों का यह अधिकार नहीं है कि। उसके बाद अगला है अंतःकरण की स्वतंत्रता। तो ये आपके सामने इसमें विकल्प मौजूद है इसी जोड़ी में, आप इनको फाइंड आउट करना है। और यदि बच्चों आपको हमारे इस पेपर का सॉल्यूशन चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, उस पर इस पूरे पेपर का सॉल्यूशन हम आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर फाइव, कठोर संविधान किसे कहते हैं? और अथवा में कौन सा क्वेश्चन है कि कानून का शासन क्या है। दो नंबर क्वेश्चन है। उसके बाद मौलिक अधिकारों व नीति निर्देशक सिद्धांतों में टकराव की स्थिति में किसको वरीयता दी जाएगी। उसके बाद भारतीय संविधान में दिए गए मौलिक अधिकारी तथा कर्तव्य दोनों में अंतर हमें बताना है। उसके बाद वयस्क मताधिकार क्या है, चुनाव आयोग के कोई दो कार्य लिखना है। संविधान के उल्लंघन पदबंध का क्या अर्थ है, सामूहिक उत्तरदायित्व क्या है, धन विधेयक क्या है, लोकसभा में पहली महिला स्पीकर कौन थी, उसके बारे में अपने विचार स्पष्ट करना है। उसके बाद लोकसभा के अध्यक्ष की तीन शक्तियों का वर्णन कीजिए, राज्यसभा की विशेष शक्तियों का वर्णन करना है। उसके बाद कार्यपालिका किसे कहते हैं, उपराष्ट्रपति के पद की क्या योग्यता निर्धारित की गई है, एकल संक्रमण मत प्रणाली का क्या अर्थ है, क्या अल्पसंख्यकों की प्रतिनिधित्व अवश्य दिया जाना चाहिए। उसके बाद भारत में महिलाओं के कल्याण संबंधित दो निर्देशक तत्व सिद्धांत लिखिए। नागरिकों के दो धार्मिक अधिकारों का वर्णन कीजिए। उसके बाद है संविधान की प्रस्तावना का क्या महत्व है, भारतीय संविधान के चार स्रोतों का वर्णन कीजिए। संसदीय शासन प्रणाली की विशेषताएं बताना है। उसके बाद है भारतीय संविधान में किन विषयों में संशोधन करने हेतु साधारण प्रक्रिया अपनाई जाती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि संपत्ति के अधिकार की वर्तमान स्थिति क्या है, क्षतिपूर्ति नियुक्त न्याय का क्या अर्थ है। उसके बाद निर्वाचन व्यवस्था में तीन सुधार बताइए। उसके बाद अनुपातिक प्रतिनिधित्व से क्या समझते हैं, कुशल कार्य प्रणाली की क्या विशेषता है, किसी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति कैसे होती है।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि लोकतांत्रिक सरकार से क्या तात्पर्य, तानाशाही के दो मुख्य लक्षणों का वर्णन कीजिए। उसके बाद भारतीय संविधान के चार एकात्मक लक्षण लिखिए। भारत संविधान के विचित्र लक्षणों का वर्णन कीजिए। उसका देश वित्तीय आपातकाल पर एक नोट लिखना है देश में। उसका राष्ट्रपति के महायोग महानियोग की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। किसी विधेयक को कानून बनने के क्रम में जिन व्यवस्थाओं से गुजरना पड़ता है उन्हें क्रमवार समझाइए। संसदीय समितियों की व्यवस्था में संसद के इस विधायी कामों में मूल्यांकन और देखरेख का क्या प्रभाव पड़ता है। तो ये बच्चों को टोटल बाईस क्वेश्चन है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके लिए, इनको तैयार करना है आपको। Thanks for watching this video.